इस्राइल हमास युद्ध की वज़ा से मिडलीस्ट में लगातार कई मूर्चों पर युद्ध छिड़ने का खत्रा मनरा रहा है क्योंकि एक तरफ जहां उत्री इस्राइल पर लेबनान का हिजबुला लगातार हमले कर रहा है वहीं दूसरी तरफ लाल सागर में यमन का हूती इराक और सीरिया के प्रतिरोधियों के साथ मिलकर ताबर तोड हवाई हमले कर रहा है और इन हमलों के पीछे का पूरा मास्टर माइंड इरान है हाल ही में इरान के विदेश मंत्री अली बगेरी कानी ने इस्राइल से दो टूक कह दिया था कि अगर इस्राइल लेबनान पर आकरमन करता है तो वो उसके लिए नर्क साबित होगा जहां से उसकी वापसी कभी नहीं हो पाएगी बगेरी के कहने का मतलब ये था कि अगर लेबनान पर हमला होता है तो इरान इस युद्ध में कूट पड़ेगा और इसी वज़ा से अमेरिकी राजपती जो बाइडन ने अपने विशेश दूद एमोस हॉस्टाइन को हालातों को संभालने के लिए इसराइल और लेबनान भेजा है अमेरिकी विशेश राजपती एमोस हॉस्टाइन ने तेल अवीव में इसराइली पीम बेंजमिन नेतनियाहू से मुलाकात की है इस दौरान संसद में विपक्ष के नेता याईर लैपिड और पूर विदेश मंत्री बैनी गैंड्स भी मौजूद रहे थे इस मीटिंग में एमोस ने साफ कर दिया कि हिजबुला और इसराइल के बीच युद्ध की कोई भी संभावना सीधे एरान को इस युद्ध में घसीट लाएगी जिसमें एरान की तरफ से इसराइल के उपर हमले शुरू हो जाएंगे और इन हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए मुश्किल हो जाएगा अमेरिकी दूद ने अपनी इस मीटिंग के दौरान गाजा में युद्ध विराम के विकल्प को तलाशने पर जोर दिया है उनका कहना है कि गाजा में युद्ध के दौरान उत्री फ्रंट पर हिजबुला के हमलों को रोका नहीं जा सकता जब तक कि गाजा के भीतर आधिकारिक रूप से युद्ध विराम का ऐलान नहीं हो जाता एमास होश्टाइन का कहना है कि अगर राफा के भीतर अगले दो से तीन हफ़तों में आईडियाफ का ऑपरेशन खत्म हो जाता है तो इस से हिजबुला और इसराइल के बीच भड़की आग को कम किया जा सकता है हाला कि ऐसे हालातों से जंग खत नहीं हो जाएगी लेकिन ऐसे हालातों से पून युद्ध की संभावना को रोका जा सकता है और इस से दोनों पक्षों के बीच एक एगरिमेंट का रास्ता भी साफ हो सकता है आपको बता दे कि पिछले साल दिसंबर 2023 और इस साल मार्च 2024 में भी एमोस ने इसराइल का दौरा किया था उस वक्त भी उन्होंने चेतावनी दी थी कि गाजा युद्ध की वज़ा से हिजबुला के साथ जंग छिर सकती है लेकिन इस बार इमोस के साथ मुलाकात करने वाले इसराइली अधिकारियों का कहना है कि इस बार वो हिजबुला के साथ जंग की संभावना को लेकर इमोस बहुत ज्यादा ही चिंतित है उनको डर है कि दोनों पक्षों के बीच टकराव पूर्ण युद्ध में तबदील हो सकता है जिससे बॉर्डर पर दोनों तरफ भारी तबाही मच सकती है झाल झाल झाल